सब्सक्राइब करिए Mother's Kitchen 99 चैनल को और इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Mother's Kitchen 99। आज की हमारी रेसिपी है पाव भाजी। उसके लिए हमें चाहिए इसके लिए हमें चाहिए गाजर, गोभी और आलू। वेजिटेबल्स में आप कुछ और भी इजाफ़ा कर सकते हैं, जैसे मटर और बीन्स की फली। मैं इसमें डालूँगी दो ग्लास पानी और इसे प्रेशर कुक कर लेंगे। ये देख सकते हैं अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब मैं डालूँगी एक तवे पे बटर। इसी में मैं ऐड करूँगी प्याज, जो कि चॉप की हुई है और छोटी सी साइज़ की है। प्याज को हम हल्का सा पका लेंगे बटर में और इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि डेढ़ चम्मच है। इस अदरक लहसुन को भी हम अच्छे से पका लेंगे। अब ऐड करेंगे नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, जो कि एक और आधा चम्मच है। अब ऐड करेंगे धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और ऐड करेंगे पाव भाजी मसाला, जो कि एवरेस्ट का है। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। ये मैंने लिया है दो चम्मच। इन सारे मसालों को अच्छे से पका लेंगे। अब हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। ये देखिए, जो वेजिटेबल्स का पानी रह गया था हम वही यूज़ करेंगे।
अब हम इस वेजिटेबल्स को अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए, फिर हम और पानी ऐड करेंगे। वही पानी है जो वेजिटेबल्स में रह गया था। इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। ये देखिए, अब ऐड करेंगे हरा धनिया। बिल्कुल बनकर रेडी है। एक दूसरे पैन में मैं ऐड करूँगी बटर और इसी में हम ऐड करेंगे पाव। पाव को हम लाइट अच्छे से फ्राई कर लेंगे बटर में। आगे और पीछे हम अच्छे से बटर लगा लेंगे। ये देख सकते हैं। पाव को हम अच्छे से सेक लेंगे। अब बिल्कुल बनकर रेडी है पाव भाजी। आप ज़रूर ट्राई करिए अपने घर पर। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। कमेंट में बताइए कैसे बना था। शुक्रिया।